हेलो फ्रेंड्स, ये है हमारी bakery स्टाइल बिना मार्गरीन बिना बटर के बनी हुई जीरा cookies, जिसे आप एक महीने तक स्टोर करके इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए फटाफट शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने ये हाफ़ कटोरी घर की पिसी हुई चीनी ले ली है और हाफ़ कटोरी मैं उसमें घी डाल रही हूँ। घी पिघला हुआ नहीं है, हल्का सा जमा हुआ होना चाहिए। और इसे अभी हम बीट कर लेंगे चम्मच की मदद से या विस्कर की मदद से। मिक्स कर लेंगे इन दोनों को अच्छे से बीट करके। और अभी हम इसमें एक कटोरी मैदा, जिसके साथ मैंने एक टीस्पून कस्टर्ड पाउडर ले लिया है, और इसमें हम one four teaspoon baking powder और वन फोर टी स्पून ही हम इसमें नमक डालेंगे, क्योंकि जीरा cookies थोड़ी नमकीन होती है। तो इन सबको पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसका एक रफली सा डो बना लेंगे। बस इकट्ठा भर करना है, मसलना नहीं है। और इसके लिए आपको ज़रूरत हो तो एक से दो टेबल स्पून आप इसमें ठंडा दूध डाल लें। अब चूँकि ये jeerabiscuit है तो इसमें जीरा तो हम डालेंगे ही, वो तो इसका मेन इंग्रेडिएंट है। अब चाहे तो जीरे को आप रोस्ट करके डालें या बिना रोस्ट किए डालें, ये आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऐसे वीडियो सबसे पहले आप देख पाएँ उसके लिए बेल आइकन को क्लिक कर लें। और अगर recipe पसंद आए तो इसे लाइक भी करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो अभी हमारा डो रेडी हो गया है। अगर आप इसको oven में बनाना चाहते हैं तो oven को दोनों रॉड ऑन करके 180 डिग्री पे 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लें। और अगर गैस पे बनाना चाहते हैं, चाहे कढ़ाई में चाहे कुकर में, उसे भी हाई टू मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लें ढक के। अब इसको हम एक शेप दे देंगे। ये चपटा सा कर लिया मैंने, इसको आयताकार शेप दे दिया है डो को, और इसकी हम कटिंग कर लेंगे। आप चाहें तो इसको इस शेप में बनाएं या आपको जैसा शेप पसंद हो, जैसे मैं पहले cookies कई बार बना चुकी हूँ तो आप चाहें तो वैसे भी बना सकते हैं। छोटा सा डो हाथ में लेके उसको स्मूथ करके आप गोल cookies बना सकते हैं या हाथ की मदद से ही उसको शेप दे सकते हैं। तो ऐसे कटिंग करके हम इनको ग्रीस की हुई प्लेट में रख लेंगे। हाफ हाफ इंच की कटिंग करें, ज़्यादा मोटी कटिंग ना करें वरना ये बेक होने में दिक्कत होगी, और ज़्यादा पतली कर देंगे तो वो कड़क हो जाएगी। तो अभी इनको हम पाँच से दस मिनट के लिए फ्रिज में रख देते हैं, फिर हम इनको बेक करेंगे। मैं कुकर पे ही बेक कर रही हूँ तो इसको मैं बिल्कुल लो फ्लेम पे पंद्रह मिनट के लिए बेक करूँगी। oven में इसे 180 डिग्री पे दोनों रॉड ऑन करके पंद्रह से बीस मिनट के लिए बेक कर लें। तो बेक होने के बाद बता देती हूँ मैं आपको, ये ये देखिए, ये बेक होने के बाद ये ऐसी बनी है हमारी cookies, है ना, बिल्कुल bakery वाली। कलर भी आप देख पा रहे हैं कितना अच्छा आया है इसका। तो बस आप भी ऐसे इजी वे में इन जीरा cookies को घर पे बनाइए, इन्हें एक महीने तक स्टोर करके चाय या कॉफ़ी के साथ एंजॉय कीजिए। और बताना ना भूलें recipe आपको कैसी लगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.